बच्चों, एसिडिटी का प्रॉब्लम आजकल आम हो गया है। हर किसी को एसिडिटी की प्रॉब्लम हो गई है। कहीं भी जाओ, किसी से भी मिलो, वो यही कहता है एसिडिटी हो रही है। तो एसिडिटी होती क्यों है, उसका कारण जानना चाहिए। एसिडिटी है क्या चीज़, क्यों हो जाती है? आज हम इस एसिडिटी की जड़ तक जाने वाले हैं। इसके बहुत सारे उपाय लाई हूँ, जो आपको सूट कर जाए आप ज़रूर करके देखिए। हो सकता है आप बिल्कुल फिट हो जाए, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगी कि जब भी आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं। सबसे पहले तो ये जानेंगे एसिडिटी है क्या चीज़। एसिडिटी मतलब खाने का डाइजेशन न होना, ज़्यादा एसिड बनना, इसी को ही हम कहते हैं एसिडिटी। खाना पचता नहीं है और ज़्यादा गैस बनता है, डाइल्यूट नहीं होता है, तो इस वजह से एसिडिटी होती है। ये कई कारणों की वजह से होती है। कई बार तो ऐसा होता है कि खट्टी डकारें मुंह की तरफ आती हैं और बहुत ही बुरा लगता है, पेट दर्द होता है, पेट फूल जाता है, कई बार कॉन्स्टिपेशन भी हो जाती है। ये सारी परेशानियां कई बार हो ही जाती हैं। ये नहीं समझ आता ये हुआ क्यों। इसके कई कारण हैं। देर रात को खाना खाकर सो जाना या काफ़ी देर भूखे रहना, सुबह नाश्ता न करना या फिर खाने में कई सारा गैप लग जाना, तो ये भी एक कारण होता है। दूसरी बात, टेंशन की वजह से भी हमें एसिडिटी हो जाती है। बहुत तला भुना खाना खाने से भी एसिडिटी होती है जब हमने पानी बहुत कम पिया हो, और ख़ास तौर से प्रेगनेंसी में भी ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। और ऐसे में तो हम कई बार डर ही जाते हैं। तो हमें हमेशा अपना ध्यान रखना चाहिए, किन चीज़ों से हमें एसिडिटी हो रही है उसका कारण जानना चाहिए, उस कारण को हमें बिल्कुल हटा देना चाहिए। चलिए, अब अगर एसिडिटी हो गई है तो उसे हम कैसे ठीक करें। सबसे पहले तो खाना खाने के बाद आप आदत डाल दीजिए सौंफ चबाने की। सौंफ जितना आप चबाएंगे उतना ही सलाइवा आपके मुंह में बनेगा। सलाइवा मतलब लार, और जितना ज़्यादा लार बनेगा वो पेट में अंदर जाएगा, तो जिसकी वजह से अगर वो अंदर गैस बन रही है वो सलाइवा उसको ठीक कर देगा। तो सौंफ एक बहुत बढ़िया किचन में ही मिल जाती है, उसे आप यूज़ कीजिए। सौंफ से कूलिंग इफेक्ट भी आता है और अंदर की गर्मी जो होती है, अंदर की जो आग होती है वो शांत हो जाती है। दूसरी चीज़ है जो घर में किचन में ही है, वो है जीरा। या तो आप जीरा चबाइए, जीरा चबाने का मन नहीं है तो जीरे को भिगा कर रख लीजिए और आप उसे थोड़ा उबाल लीजिए, उबाल कर उसे ठंडा कर दीजिए, ल्यूक वार्म कर दीजिए। धीरे धीरे सिप सिप करके खाने के बाद आप पी लीजिए। खाने के जस्ट बाद नहीं, एक घंटे बाद आपको एसिडिटी नहीं होगी, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम नहीं होगी। तीसरी एक और तरीका है, सिनेमन जो होती है दालचीनी, उसे आप पानी में उबाल लीजिए। उबालने के बाद ठंडा कर दीजिए और उसमें आधा चम्मच हनी डाल दीजिए। इसे भी आप धीरे धीरे सिप सिप करके पीजिए, गैस नहीं होने देगी। तुलसी के पत्ते, हरी इलायची दोनों को ही चाय में डालकर या पानी में डालकर उबाल लें और उसे पीजिए। उससे आपके सीने की जलन भी कम होगी और बहुत ही अच्छा फील होगा। एक और बात, पका हुआ केला खाएं।
और उससे आपको फाइबर तो मिलेगा ही, खाने को डाइजेस्ट करने में बहुत ही मदद मिलेगी, गैस नहीं बनेगी। खाने में खीरा, तरबूज, नारियल का पानी, पुदीना वाली छाछ, ये सब ज़रूर लीजिए, जिससे आपके पेट के अंदर गर्मी नहीं बढ़ेगी। गर्मी नहीं बढ़ेगी तो अंदर एसिड नहीं बनेगा। और पानी भरपूर पिए। जब कभी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो, कोई दवाई लेने का मन ना हो, तब आप ठंडा ठंडा दूध बिना चीनी का सिप सिप करके पिएं, आपकी एसिडिटी को बहुत आराम मिलेगा। नारियल का पानी ज़रूर पिएं। प्रेगनेंसी में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है नारियल का पानी। तो यहाँ देखिए, कई बार ऐसा होता है ना, नारियल से पानी बहुत कम निकलता है, उसके बाद अंदर से गोला ताज़ी मलाई निकलती है, वो तो हमारे लिए, हमारे बच्चे के लिए बहुत बेस्ट है। आप डॉक्टर से पूछकर ही खाएं, लेकिन बहुत ही बेस्ट होती है, स्वाद में भी और आपकी हेल्थ के लिए भी। तो ऐसे छोटे-छोटे घर के उपाय करने से हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती हैं। उन्हें आजमाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि कैसी लगी ये सारी ट्रिक्स। ये सारे ट्रिक्स अगर आपको पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस चैनल पर बच्चों अगर नए आए हो, सब्सक्राइब करने की कंजूसी बिल्कुल ना कीजिए।